सबसे इम्पोर्टेंट काम मैं कर रही हूँ।
Good morning friends, welcome back to the channel. Hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज है ये छठ पूजा का पारण डे ब्लॉग। तो अभी मॉर्निंग के फोर ओ क्लॉक में मैं एंड दीदी दोनों उठ गए थे। एंड जो सूर्योदय है ना, सनराइज़ अराउंड सेवन ट्वेंटी में है, तो हमें फिर भी हमारे पास टाइम था। एंड दीदी उठ के ना उधर क्लीनिंग में गए हुए हैं। हमारा घर ना बहुत बड़ा है तो क्लीनिंग में टाइम लग जाता है। तो जब तक उधर दीदी क्लीनिंग कर रहे हैं, इधर मैंने कुकिंग किचन में स्टार्ट कर दिया था। इनफैक्ट रात को ही हमने ना फोर्टी परसेंट अराउंड तैयारी कर लिया था, लाइक मसाले पिस के रखना, ये छोले के मसाले हैं, और फिर लहसुन छिल लेना, थोड़ी बहुत सब्जियाँ जो कट करते हैं वो। और मतलब मैं कहूँगी हर घर में ही यही होता है, जब भी जिसके घर में इस तरह अर्ली मॉर्निंग छठ पूजा का पारण होता है। जब शादी से पहले भी थी तो मायके में भी थी, तो रात भर भी लग के लगे रहते थे मम्मा के साथ कि सुबह क्या बनाना है, जल्दी फिर घाट जाना है। तो एक्साइटमेंट तो होती है बहुत ज़्यादा। बस यही है, अब <laughs> यही है कि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी से करनी होती है, पहले फ़न के तरह करते थे, बट हाँ चलिए अच्छा लगता है टाइम के साथ ना हर चीज़ एडजस्टमेंट हो ही जाता है। एंड आज के मेन्यू में ना छोला बनाया था, छोला का प्लान था, और सारी फैमिली भी आते हैं ना तो अमाउंट थोड़ा अच्छे अमाउंट में ही बनाते हैं कि किसी को भी कमी ना हो, सबको अच्छे से हो जाए। और साथ में ना मैंने ये मिक्स सब्जी बनाई थी, माँ को ये बहुत ज़्यादा मेरे हाथ की सब्जी पसंद है। ऑलमोस्ट हर साल मैं ये पारन में बनाती हूँ with extra spicy green and red chilli add करके। तो ऑलमोस्ट ना सिक्स ट्वेंटी तक मेरा किचन का सारा काम डन हो गया था। बस गर्मा गर्म अरग के बाद वो पकौड़ों की भी मैंने प्याज और पालक के पकौड़े की तैयारी कर ली थी, वो तो अरग के बाद ही फ्राई करूँगी जब हो जाएगा सब। और दाल तड़का, मूंग दाल का तड़का लगा लिया था और सादा सा कद्दू बना दिया था। तो बस अब इसके बाद अब जल्दी से मैं रेडी हो जाती हूँ।
सो गाइस नीचे का सारा कुकिंग हो गया और मैं ऊपर आई ना तो शौर्य ने ना दोनों बेबीज लोग को अभी रेडी कर दिया। मैं बाल बांधूंगी और ये चोटी खरगोश और जी अभी ले चुके तो ये मेरी चोटी कितनी प्यारा लग रहा है। हलवा में ले इच्छू अच्छा कम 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 मम्मा एंड ये ले इच्छी को दिखा दूँ। जी तो चलिए जल्दी जल्दी इनका इनका बाल बनाओ जल्दी से, मैं रेडी हो जाओ। टाइम हो रहा है सिक्स थर्टी हो गया, सेवन ट्वेंटी में अरग है, तो नीचे अराउंड पौने बस पंद्रह बीस मिनट है मेरे पास। ओके चलो चलो <laughs> मेरा बच्चा। सो गाइस फाइनली मैं रेडी हो गई हूँ एंड ये रही माँ की दी हुई इयररिंग्स एंड जो भी सारी लैटी सब माँ ने दी है। माँ ने लग रहा है ना पूरा दुल्हन बनवा दिया है। तो बस अब ना नीचे अरग का टाइम हो रहा है थोड़ी देर में, तो बस अब चलती हूँ। शौर्य या दीदी से बोलूँगी पूरा ओवरऑल लुक दिखवाने, बट सच में ये बालियाँ बहुत प्यारी लग रही है।
मैं <laughs> लग रहा है फिर से दुल्हन बन गई हूँ। तो चलिए चलते हैं नीचे।
तो बस अरग के लिए यहाँ माँ खड़े थे और बाहर निकली, इतना अच्छा वाइब्स लगता है ना। बेस्ट पार्ट तो ये था, मैं ना बिल्कुल शॉक्ड हो गई वेदर फील करके। अभी जो त, अभी जस्ट निकली ना बाहर, वरना बाहर इतनी ठंड होती है। हम अराउंड एट नाइन ईयर्स से यहाँ यूएस में और छठ पूजा कर रहे हैं, इतना अच्छा वेदर कभी भी नहीं था। हमेशा इतनी ठंड होती है ना कि पाँव जब ज़मीन पे रखिए ना तो बिल्कुल लगता है जब तक खड़े हो आप ना सुन्न हो गया। बट हाँ, पूजा तो कर ही लेते हैं, बट उतना मतलब पाँव बहुत ज़्यादा ठंडी होती है एक्सट्रीमली। एंड इस बार तो वेदर बिल्कुल ही फेवरेबल था, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबली सब आराम से थे। एंड मैंने भी बस श्रग डाल रखा था, दीदी ने भी, एंड उसमें भी ना बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही थी। मतलब इंडिया में जैसी ठंड होती है ना, इस बार बिल्कुल वैसा ठंड था। तो हमारे लिए ना बहुत इजी रहा इस बार बाहर जो भी अर्घ होता है ना, तो बहुत ठंड बिल्कुल भी नहीं थी, तो कंफर्टेबल थे हम सब। तो बस हम सभी फैमिली यहाँ मामा मामी जी भी आए हुए थे मॉर्निंग में अर्घ में, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया, तो सबने मिलके बहुत अच्छे से बस यहाँ हमने अर्घ दिया सारी फैमिली ने मिलके। तो बस मेरा यही मानना है, अगर फैमिली का साथ हो ना तो आप कहीं भी रहते हो ना और सब मिलके अगर किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट करते हो ना तो उसका अलग ही माहौल लगता है, बहुत अच्छा फील होता है सब जब साथ में मिलके सेलिब्रेट करते हैं। और इनफैक्ट बच्चों को भी हम कहते हैं ना कि बड़ों से ही बच्चे सीखते हैं, तो बच्चों को भी बहुत कुछ सीखने मिलता है। हमारे बच्चे यूएस में भले ही रहते हैं पर उन्हें ऑलमोस्ट सिर्फ ना लैंग्वेज, इनफैक्ट हर चीज़, हर जो रिचुअल्स है उन उसमें भी हम पार्ट लिवाते हैं। और आप लोगों को तो बिलीव नहीं होगा कि हमारे बच्चे जो ईशी त्रिशु ना इतने छोटे हैं, त्रिशु अभी नॉट इवन फाइव इयर्स की है, वो जो सरापन होता है ना गोवर्धन पूजा, उसके लिए भी बोलती है मम्मा मुझे भी अर्ली मॉर्निंग में उठना है। एंड माँ हम करते हैं ना तो हमारे साथ वो भी मिल के पार्टिसिपेट करते हैं। तो जैसा देखेंगे वैसे ही सीखेंगे, तो ऑफ कोर्स हमें देखते हैं and they love to follow. तो बस <laughs> इसी तरह से सब फैमिली मिलके छठी मैया करे, सबकी मनोकामना ऐसी ही पूरी करे और परिवार को जोड़ के रखे, साथ रखे और सब पे ऐसी खुशियों की बारिश करती रहे।
हाय गाइस, बस सज धज के लगे हुए किचन में। वो मैडम चाय बना रही, मैं गरमा।
भाभी से बड़ा तो केटली है।
सही बात है। मैं कैसे संभाली मुझे
देख एक बार एक बार कैमरा तो देख दीजिए आप लोग।
मैं, मैं कैसे संभाली मुझे ही पता है। चलिए पकौड़ा पकाएंगे। यम्मी यम्मी प्याज पालक पकौड़ा विद ग्रीन चिली।
ये मैं सास बहू लोग सेवा में।
हुआ है हम लोग बहुत दुखी हुए मालूम भी नहीं हम लोग बहुत दुखी हुए। चलिए सास बहू उधर देखिए।
इधर सास बहू लगी हुई है टिफ़िन पैकिंग में।
हम लोग आज पन्ना के साथ टिफ़िन पैकिंग सर्विस भी चालू।
सबसे इम्पोर्टेंट काम मैं कर रही हूँ वीडियो।
हाँ मतलब मतलब खाना बनाना तो नहीं बस फ़ोन लेके बहुत इम्पोर्टेंट काम है बताना ज़रूरी है।
वीडियो बना रही हूँ हाँ।
वही इम्पोर्टेंट काम
सही बात है। कुछ कीजिए चाहे ना कीजिए वीडियो बनाई।
पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ नहीं हुआ। क्या?
सही बात है।
ये ये हमारे पीआर है पब्लिक रिलेशनशिप तभी लोगों पब्लिक को पता चलता है हम लोग करते क्या है।
सही बात है देखिए।
देखो हमने तुम्हारा डेडिकेशन
अब मैं क्या कर रही हूँ उधर? पकौड़ों में लगी हुई हूँ। इधर।
ये हम अपना क्या कर रहे हैं?
गर्मा गर्म प्याज एंड ये पालक के पकौड़े। यहाँ रहा ये यमी यमी छोला। छोला का लुक देखिए। देख के <laughs> भूख लग रहा है मुझे। तो बस पकौड़े फ्राई कर दे, फिर से जाऊँगी बाहर फ़ोटो सेशन के लिए। फिर बाल वाल ठीक करने होंगे, बाल ना बिखर गया पूरा। एंड माँ ने पूरा जोरा मांग सिंदूर लगा दिया है ये पूरा। बिल्कुल। <laughs> तो चलिए, सब अभी बाद पकौड़े फ्राई हो जाए एंड then photo session करती हूँ तैयार होके थोड़ा।
तो गाइज़ बस फ़ोटोग्राफी हो गई एंड इसके बाद फिर से मैंने ये मस्त अदरक वाली चाय बनाई और मुझे ना ये मैं क्लिप आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। चाहे कोई भी फ़ंक्शन हो पार्टी के बाद ना इस तरह जब फ्री होके सब बैठ के गपशप मारते ना, चाय गर्मा गर्म चाय पीते हुए मुझे ये इन्वायरमेंट बहुत अच्छा लगता है। तो सब हो जाने के बाद ना यहाँ अराउंड हमने दो ढाई घंटे बैठ के चाय इंजॉय पकौड़े इंजॉय करते हो ना सबने आराम से बैठ के यहाँ गपशप मारे हमने। तो मुझे सच में ये जो ये जो इस समय का इन्वायरमेंट होता है ना, मुझे बहुत ही मज़ा आता है इसमें।
फाइनली छठ पूजा का हो गया हमारा पारण भी। मंदिर में आके ब्लॉग एंड कर रही हूँ। हाँ आप लोग कमेंट में बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को सब कुछ। और चलिए फाइनली ब्लॉग एंड करती हूँ। दीदी अभी ले जा रहा है बहुत टाइम से सारा काम हो गया। अभी ओनली अराउंड टेन ट्वेंटी हो रहा है। ये हमारे मंदिर का <laughs> घर ही भी गणपति जी का है। तो बस ये ब्लॉग एंड करती हूँ एंड इस तरह से आगे पल्लू करके ना इतनी इजी होती है ना साड़ी पहन के कैरी करना, बिल्कुल लगता ही नहीं है। इसमें काम भी कर लीजिए तो फील नहीं होता है। और चलिए आप लोग कमेंट में बताइएगा कैसा लगा आपको सब कुछ। मेरी इयरिंग भी, <laughs> वो तो लास्ट ब्लॉग में मैंने वो शेयर किया ही था। तो चलिए फाइनली ब्लॉग एंड करती हूँ। एंड फिर से छठी मैया हम सब की मनोकामनाएँ पूरी करे। जय छठी मैया। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोगों के साथ। तब तक के लिए stay happy stay safe take care of yourself.